नमस्ते, इस वीडियो में हम देखेंगे कि Bizom DMS portal के थ्रू आप कोई भी invoice कैसे एडिट कर सकते हैं। यहाँ पर आप स्क्रीन के बाईं तरफ देखेंगे तो आपको एक लिस्ट इनवॉइसेस का ऑप्शन नजर आएगा। लिस्ट इनवॉइसेस के ऑप्शन पर क्लिक करने पर आप इस स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे जहां से आप invoice एडिट कर सकते हैं। सबसे पहले यहां पर आपको invoice टाइप सिलेक्ट करना होगा और यहां पर बाय डिफॉल्ट ऑल इनवॉइसेस का ऑप्शन सिलेक्टेड होगा। इसके दाईं तरफ आपको invoice का स्टेटस सिलेक्ट करना होगा और बाय डिफॉल्ट यहां पर एक्टिव invoice का स्टेटस सिलेक्टेड होगा। इसके दाईं तरफ आपको डेट रेंज सिलेक्ट करनी होगी, जिस भी डेट रेंज की इनवॉइसेस आप एडिट करना चाहते हैं। डेट रेंज सेलेक्ट करने के बाद आपको अपडेट पर क्लिक करना होगा और अपडेट पर क्लिक करते ही आपके सामने सारी इनवॉइसेस की लिस्ट आ जाएगी। इस लिस्ट में से आप किसी भी invoice पर क्लिक करके उसकी डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं। कोई भी invoice एडिट करने के लिए आप पेज के एकदम दाईं तरफ चले जाएंगे और फिर एडिट पर क्लिक करेंगे। एडिट बटन पर क्लिक करने पर आप इस स्क्रीन पर पहुंच जाएंगे। इस स्क्रीन पर आप देखेंगे तो आप इस invoice की delivery time, order date, delivery info और भी स्क्रीन पर जो भी आपको फील्ड्स दिख रही हैं उन सबको एडिट कर सकते हैं। आप प्रोडक्ट की डिटेल्स भी एडिट कर सकते हैं, जैसे क्वांटिटी या फिर प्राइस। आप अगर चाहें तो किसी प्रोडक्ट को invoice में से रिमूव भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास इस invoice में कोई नया प्रोडक्ट ऐड करने का भी ऑप्शन है। तो कोई नया प्रोडक्ट invoice में ऐड करने के लिए आपको यहाँ ऐड मोर बटन पर क्लिक करना होगा और ऐड मोर बटन पर क्लिक करने पर यहाँ पर आप उस प्रोडक्ट के 4 कैरेक्टर एंटर करेंगे। 4 कैरेक्टर यहाँ पर एंटर करने के बाद आप ड्रॉप डाउन में से वो प्रोडक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी प्रोडक्ट आपको invoice में ऐड करना है। प्रोडक्ट सेलेक्ट करते ही आपके सिलेक्टेड प्रोडक्ट का प्राइस ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। आप चाहें तो इसका प्राइस भी चेंज कर सकते हैं। सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको यहाँ अपडेट टोटल पर क्लिक करना होगा और अपडेट टोटल पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपडेटेड समरी दिख जाएगी आपके ऑर्डर की। आप यहाँ पर अगर चाहें तो कुछ एडिशनल डिस्काउंट भी दे सकते हैं वैल्यू में या फिर परसेंटेज में, और यहाँ से आप पेमेंट मोड भी एडिट कर सकते हैं। पेमेंट मोड एडिट करने के बाद आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि invoice एडिटेड सक्सेसफुली।
यहाँ पर आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया टैब खुल जाएगा, जहाँ पर आपको आपकी एडिटेड invoice दिख जाएगी और आप उसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। तो ये एक हमारा आसान सा तरीका था Bizom DMS portal के थ्रू invoice एडिट करने का। Thank you so much.